Hello everyone, welcome back to my channel deep stitching and fashion में आपका स्वागत है। आज हम ब्यूटीफुल सी latkan बनाने वाले हैं, जो कि ब्लाउज़ में, लहंगे में, किसी में भी बनाए बहुत ही ब्यूटीफुल लगेगी। तो चलिए हम आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसके लिए देखिए हमने इस तरीके के जो रबर बैंड आते हैं हेयर में लगाने के जो रबर आते हैं वही मैंने लिए हैं। इसी को मैं यूज़ कर रही हूँ। थोड़ी छोटी साइज़ के हैं, अगर बड़ी साइज़ के भी हों तो भी चलेगा। तो इसे इस तरीके से हमें फोल्ड कर लेना है पहले और सुई धागे की हेल्प से यहाँ से हमें इसे सिल देना है। फोल्ड करने के बाद इसे यहाँ से जॉइंट कर देना है। देखिए इस तरीके का शेप आएगा बन के इसका। इसके बाद इसके सेंटर में यहाँ पे, यहाँ से हमें जो है इसमें मोती अटैच करना है। तो मैं इसमें जो है ब्लैक कलर के मोती अटैच करने वाली हूँ। तो मैंने तीन मोती लिए हैं जो कि थोड़ी छोटी साइज़ के हैं। इस तरीके से हम सिंगल मोती भी इसमें अटैच कर सकते हैं। तो इन्हें जो मैं सुई में पिरोने के बाद इसमें जो है अटैच कर दूँगी। तो देखिए इस तरीके से हमने जो है यहाँ पे ये मोती इसमें जो है लगा दिए हैं। तो देखिए इस तरीके से जो है हमारा डिज़ाइन बन के तैयार हुआ है। सेम इसी तरीके से हम दूसरी साइड में भी चाहें तो लगा सकते हैं, क्योंकि latkan दोनों साइड में रहती है। तो पर मैंने अभी इसमें एक ही तरफ लगाए हैं। इसी तरीके से हमें और भी जो है तैयार कर लेने। इसी तरीके से रबड़ से जो है हमने इन्हें बना लिया है। और चार से पाँच हमें बनाना है, जितनी लंबी latkan बनानी है उस हिसाब से। उसके बाद इन चारों को हम जॉइंट कर लेंगे, एक दूसरे में जो है अटैच कर देंगे। तो देखिए इस तरीके से हमने चारों को एक के बाद एक जो है लगा लिया है। तो इस तरीके का डिज़ाइन हमारा बन के तैयार हुआ है, बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा है। अब हमें जो है इसमें और भी इन्हें ज्वाइन करना है। तो पहले हम मोतियों के साथ इन्हें ज्वाइन करेंगे। तो कोई भी एक जो है पार्ट ले लेना है, वहाँ से हमें जो है एक तरफ इस तरीके से जो है तीन से चार मोती अटैच कर देने हैं। मैंने यहाँ पे रेड कलर के मोती का यूज़ किया, आप चाहें तो ब्लैक भी ले सकते हैं। उसके बाद इसे हमें सेंटर से, एकदम सेंटर से ही ज्वाइन करना। अगर हम इधर उधर से करेंगे तो थोड़ा सा हमारा जो है इस तरीके से अच्छे से शेप नहीं आएगा। उसके बाद वापस से इन मोतियों में इसे निकालने के बाद ऊपर की तरफ इसे जो है आ, सिल देंगे।
तो देखिए इस तरीके से मैंने उसे जो है अटैच कर दिया है। अब जो साइड वाला है हमारा latkan का पार्ट, उसमें भी हम एकदम सेंटर में नहीं, थोड़ा सा नीचे की तरफ जो है लेके उसे दो मोती पिरो के उसके बाद इस तरीके से आप वीडियो में देख के भी अच्छे से समझ सकते हो। इस तरीके से हमने इसके साइड में थोड़ा सा एकदम सेंटर में नहीं यहाँ पे अटैच कर लिया। इसी तरीके से हमें जो इधर भी इसे जो है कंप्लीट कर लेना। इस तरीके से तीन छोटी छोटी latkan मैंने इस latkan के नीचे जो है लगाई है। इसके बाद इसे ऊपर की तरफ जो है मेन वाली है हमारी ऊपर वाली, इसके एकदम नीचे वाली के सेंटर में जो है हमें इसमें जो है वापस से मोती पिरो देना है ऊपर की साइड। तो देखिए मैंने इसमें दो ब्लैक मोती पिरोए हैं छोटे, और फिर एक रेड मोती, फिर दो ब्लैक मोती और फिर एक रेड। इस तरीके से मैंने जो इस latkan को बनाया है। उसके बाद हमें लास्ट में इसमें जो है ब्लैक ही मोती ज़्यादा पिरो देने हैं और उसके बाद उन्हीं में से हमें जो है रिटर्न करके वापस से धागा निकाल लेना है रेड वाले मोती में से। मैं आपको देखिए अभी समझाती हूँ। यहाँ से हमने ये वाले ब्लैक वाले जो है ज़्यादा मोती पिरो लिए आठ से दस। उसके बाद हमें इस तरीके से रेड वाले में से वापस से ब्लैक में नहीं, रेड वाले में से निकालने के बाद ब्लैक में फिर पूरी जो हमने ये धागे में पिरोए हैं मोती सभी में निकाल लेना है। तो ऊपर की तरफ हमारी जो डोरी में अटैच करने के लिए इस तरीके से बन जाएगा, जिससे कि हम इसे डोरी में अच्छे से बांध सकें। तो इस टाइप से हमें जो है इसे पूरे निकालने के बाद इसमें वापस से जो हमने रबर से latkan बनाई है इसमें हमें जो है इसे अटैच कर देना है। तो देखिए इस तरीके से मैंने बहुत ही ब्यूटीफुल सी latkan तैयार कर ली। बहुत ही कम टाइम में बन जाएगी और बहुत ही ब्यूटीफुल लगेगी। आप रबर का कलर अलग भी ले सकते हो और ब्लैक रेड, तो जिस कलर की चाहिए उस कलर से हम जो है बहुत ही ब्यूटीफुल लगेगी। और दूसरी साइड भी हमें इसी तरीके से इसमें जो है मोती अटैच कर लेना है। ब्लैक तो बहुत ही ब्यूटीफुल लगेगी। अब इसके बाद इसके सेंटर में इस तरीके से मैं एक ब्लैक मोती लगा दूँगी, या फिर हम एक फ्लावर भी लगा सकते हैं, वो भी बहुत ब्यूटीफुल लगेगा। देखिए इस टाइप से ये जो है हम इसमें फ्लावर भी लगा देंगे तो बहुत ही प्यारा लगेगा। इस तरीके से हमारी जो है बहुत ही ब्यूटीफुल सी latkan बन के तैयार है। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए। बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।